नमस्कार दोस्तों। दोस्तों e way bill के केस में पार्ट ए के अंदर तो इनवॉइस की डिटेल्स जाती है, लेकिन पार्ट बी के अंदर transporter की डिटेल जाती है। हम आज इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं कि हम पार्ट बी को कितनी बार अपडेट कर सकते हैं, क्या उसकी कोई लिमिटेशन है? क्योंकि कई बार हमें मल्टीपल मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट के साथ भेजना होता है मटेरियल, कई बार हमारे जो मटेरियल्स के जो व्हीकल्स हैं, व्हीकल्स रास्ते में कई बार बदल जाते हैं। उसके कई रीजंस हो सकते हैं, जैसे कि पहला है कि भाई सपोज आप अपनी फैक्ट्री से मटेरियल को आप transporter तक पहुंचा रहे हैं तो आप अपना व्हीकल नंबर डालेंगे, transporter ने अपने किसी ट्रक में अपलोड किया तो दूसरा व्हीकल नंबर हो गया। सपोज किसी कारण से वो ट्रक रास्ते में ख़राब हो जाता है तो तीसरा व्हीकल नंबर आ जाता है। सपोज आ, वो ट्रक ऐसा है कि एक पर्टिकुलर एरिया तक जाएगा, उसके बाद में आपको किसी और रीजन से आपको किसी कहना व्हीकल की डिटेल आपको चेंज करनी पड़ेगी तो आपका चौथा ट्रक चेंज हो सक चौथी डिटेल चेंज हो सकती है। तो क्वेश्चन ये है कि आप e way bill के पार्ट बी में कितनी बार चेंज कर सकते हैं, कोई लिमिटेशन तो नहीं है इसमें ऐसा। दोस्तों जीएसटी के अंदर ऐसा कोई भी लिमिटेशन नहीं है, e way bill के अंदर ऐसी कोई लिमिटेशन नहीं है, आप कितनी बार भी आप पार्ट बी को अपडेट कर सकते हैं। जी हाँ, जब भी आपका व्हीकल चेंज होता है, व्हीकल का मोड आपका चेंज होता है, आप अपना व्हीकल के मोड को चेंज करके आप अपने e way bill में चेंज करा सकते हैं। परंतु दोस्तों आपको बस एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि जैसा कि हमने अपने पिछली वीडियोज में बताया था कि e way bill की एक वैलिडिटी होती है, यानी कि पर हंड्रेड किलोमीटर आपका एक दिन के लिए वैलिड होता है e way bill. यानी अगर आपकी जो फाइनल डिस्टेंस है वो 100 किलोमीटर की है तो आपको 24 घंटे के अंदर अंदर मटेरियल पहुंच जाना चाहिए। अगर सपोज जो 500 किलोमीटर तक है तो आपको 5 दिन के अंदर मटेरियल पहुंच जाना चाहिए। तो आपको बस ये ध्यान रखना है कि जो भी अपडेशन होगा वो इस ड्यूरेशन में ही हो। मीन्स कि फॉर एग्जांपल यदि आपको जो आपका फाइनल डेस्टिनेशन है जहां पर आपका मटेरियल पहुंचना है वो 500 किलोमीटर तक है तो आपका वो मटेरियल 5 दिन के अंदर वहां पहुंच जाना चाहिए, यानी e way bill जो आपका 5 दिन के लिए वैलिड है। तो आप इस 5 दिन के अंदर आप चेंजेज कर सकते हैं अपने व्हीकल्स में। हाँ, आप ये नहीं कह सकते कि सब 5 दिन मेरे को एक व्हीकल के लिए मिल गए, फिर अगले व्हीकल के लिए अगले अपडेशंस के लिए मेरे को फिर 5 दिन और मिल जाएंगे। तो आप पार्ट बी के अंदर मल्टीपल टाइम्स आप अपडेशंस कर सकते हैं, परंतु e way bill की वैलिडिटी पीरियड के अंदर ही अंदर। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।